So hey guys first of all welcome to my channel Jharkhand lab. तो गाइस यहाँ पे देखिए क्लास एट्थ टू ट्वेल्थ के लिए यहाँ पे स्कॉलरशिप की एक बहुत ही अच्छी आप लोग के लिए अपॉर्चुनिटी आई हुई है। एंड गाइस ये jac board की तरफ से ऑफिशियली आया हुआ है, ठीक है। एंड इसमें जो है गाइस स्टूडेंट्स को बारह हज़ार प्रति वर्ष मिलेंगे, ठीक है। सारे स्टूडेंट्स को मिलेंगे, चाहे आप S C O S T O B C किसी भी कैटेगरी में आते हो सभी को मिलेंगे, ठीक है। जनरल तक को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं गाइस आप लोग बताना चाहूँगा झारखंड अर्धवित्त परिषद यहाँ पे आप लोग ऑफिशियल है। एंड यहाँ पे देखिए गाइस स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड सरकार एवं झारखंड अर्धवित्त परिषद ज्ञानदीप परिसर बड़कागांव नाम को उनका एड्रेस दिया हुआ है। छात्रवृत्ति परीक्षा कोषांग यानी छात्रवृत्ति एग्जाम के रिलेटेड वो लोग यहाँ पे बता रहे हैं। राष्ट्रीय साधन साधन सह मेधा छात्रवृत्ति योजना दो हज़ार बाईस तेईस कक्षा आठवीं में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के लिए। तो यहाँ पे गाइस देखिए बताया जा रहा है कि आप लोग को जो है एक छात्रवृत्ति मिलेगी, ठीक है, कक्षा आठवीं के लिए। यहाँ पे देखिए क्या बताया जा रहा है कि राष्ट्रीय साधन, ठीक है, यहाँ पे राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति योजना परीक्षा दो हज़ार परीक्षा सत्र दो हज़ार बाईस तेईस के आयोजन दिनांक 22 जनवरी 2023 को किया जाएगा, ठीक है। इस परीक्षा हेतु आवेदन प्रपत्र जैक का Official Website से देखिए यहाँ पे W W W dot jac dot Jharkhand dot G O dot in slash jac slash पर ऑनलाइन स्वीकार किए जाएंगे। यानी कि ये जो क्लास एट्थ में है, अगर वो स्टूडेंट्स यहाँ पे अपना राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति योजना का स्कॉलरशिप का आप अगर एग्ज़ाम देना चाहते हो, लाइक आवेदन करना चाहते हो, ठीक है, तो आप जो है इसका फॉर्म को jac board के Official Website से एक जाकर कर सकते हो और इसका एग्ज़ाम जो है आपका 22 जनवरी 2023 में लिया जाएगा, ठीक है। वही कैसे यहाँ पे देखिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली द्वारा राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति योजना N M M S S के अंतर्गत चयनित छात्र छात्राओं को एन एस पी पोर्टल द्वारा डी पी टी के माध्यम से वर्ग नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को बारह हज़ार रुपये प्रति वर्ष प्रदान की जाएगी। तो गाइज यहाँ पे आपको जो है प्रति वर्ष कक्षा नौवीं से यहाँ पे कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के छात्र छात्राओं को प्रतिवर्ष बारह हज़ार रुपये मिलेंगे छात्रवृत्ति के रूप में, ठीक है। अब ये किसको मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, पूरी चीज़ें बताऊंगा। आर्टिकल बहुत बड़ी है तो आप लोग वीडियो को पूरा देखते रहना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पात्रता झारखंड राज्य में जो भी हैं स्टूडेंट्स उनको यहाँ पे कितने देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, झारखंड राज्य के अवस्थित राजकीय राजकृत राजकीय प्रोजेक्ट एवं अल्पसंख्यक विद्यालय में नामांकित एवं अध्ययन वैसे छात्र छात्र जो छात्र छात्र राष्ट्रीय सॉरी राष्ट्र राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति योजना परीक्षा 2022 में सम्मिलित होने के पात्र होंगे। यानी कि जो भी स्टूडेंट्स अपने स्कूल में पढ़ रहे हैं, जैसे कि अवस्थित राजकीय, राज्यकृत या फिर प्रोजेक्ट या फिर अल्पसंख्यक विद्यालय में नामांकित है जिनका एडमिशन हो रहा है, वो लोग जो है इस चीज़ के लिए एलिजिबल है, यानी कि राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति योजना के लिए आप एलिजिबल हो। शैक्षणिक सत्र में देखिए क्या बताया जा रहा है कि इस बाईस में पचपन प्रतिशत अंकों के साथ कक्षा सातवीं कक्षा में उत्तीर्ण हुए हो एवं सत्र 2022 में आठवां वर्ग में नामांकित एवं अध्ययनरत हो, यानी कि जो इस कक्षा सातवीं में अगर आप पास हुए थे पचास सॉरी पचपन प्रतिशत के साथ, तो आप जो है इसके लिए एलिजिबल है, ठीक है। मतलब कक्षा सातवीं में अगर पचपन प्रतिशत आपका आया हुआ था तो आप एलिजिबल हैं, और वही कक्षा आठवीं में आपका नामांकन मतलब एडमिशन हुआ होना चाहिए और आप जो है पढ़ रहे हो, ये चीज़ वहाँ बताया जा रहा है, ठीक है। उसके साथ देखिए अनुसूचित और अनुसूचित जनजाति यानी कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित एरिया यानी कि S C S T students को पाँच प्रतिशत जो है इसमें छूट मिलेंगी, यानी कि पचास प्रतिशत आपका रहेगा एस सी एस टी वालों को, तो यहाँ पे उनका एडमिशन मतलब वो लोग एलिजिबल हैं, ठीक है। जिनके माता पिता अभिभावक वार्षिक आय three point five zero lakh से कम होना चाहिए, ठीक है, मतलब इनका इतना आय नहीं होना चाहिए, तब जा कर के फिर आप एलिजिबल हो। यहाँ पे देखिए केंद्रीय विद्यालय, जवाहर नवोदय विद्यालय, सैनिक सैनिक स्कूल एवं राज्य सरकार द्वारा संचालित वैसे आवासीय विद्यालय जहाँ रहने खाने एवं पढ़ने की व्यवस्था सरकार के द्वारा दी जाती है, छात्र छात्राएं इस परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो सकती। यानी केंद्रीय विद्यालय, जवाहर नवोदय विद्यालय, सैनिक स्कूल विद्यालय या फिर और भी कोई ऐसे विद्यालय जहाँ पे आवासीय हो या फिर जो आ, सरकार द्वारा संचालित की जा रही हो उन तो वो लोग एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए आरक्षण, इस छात्रवृत्ति के अंतरण सॉरी अंतर्गत जो है आरक्षण झारखंड सरकार द्वारा अनुमान्य आरक्षण नियमावली के अनुसार देने हो दे है, मतलब जो यहाँ पे कुछ उनका नियम हो जिसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे आरक्षण मिलेंगे। परीक्षा शुल्क इसमें जो आपको लगेगा गाइस यहाँ पे देना होगा, मैं वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा तो वीडियो को मिस मत करना खास करके, ठीक है, जो अभी इलेवन ट्वेल्थ में वो लोग, ठीक है। तो देखिए परीक्षा शुल्क निम्न प्रकार से जो ऑनलाइन आवेदन के क्रम में ही लिए जाएंगे, मतलब जो परीक्षा जो आप लोग का वो तो शुल्क मतलब परीक्षा शुल्क और आप जो आवेदन करोगे वो ऑनलाइन ही लिया जाएगा। सामान्य कोटि के जो अभ्यर्थी होंगे, यानी कि I think यहाँ पे सामान्य बोले तो जनरल वालों को भी शायद बोला जा रहा है क्योंकि यहाँ पे लिखा नहीं गया, बस सामान्य लिख दिया गया, ठीक है। तो जनरल और ओबीसी शायद आ सकते हैं इसमें, तो उनको जो दो सौ पचास रुपये देने होंगे। और वही अनुसूचित जनजाति जो है और अनुसूचित जाति को एक सौ पच्चीस रुपये देने होंगे, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे देखिए परीक्षा पद्धति एवं पाठ्यक्रम, यहाँ पे देखिए परीक्षा पद्धति एवं पाठ्यक्रम भी दिया गया कि आपसे क्या पूछा जाएगा। इस परीक्षा में नियंत्रित पाठ्यक्रम नहीं है। इस परीक्षा का उद्देश्य प्रतिभावना विद्यार्थियों पर पता लगाना है, यानी कि प्रतिभावन मतलब जो यहाँ पे कितने आपके ऊपर क्या ही चीज़ें हैं, आप कितना एबिलिटी आपके ऊपर है, मतलब आप कितना अच्छा परफॉर्म कर सकते हो, वो चीज़ यहाँ पे टेस्ट किया जाता है, मतलब एबिलिटी समझो तो, ठीक है, मेंटल एबिलिटी या फिर आपका आईक्यू वगैरह चेक किया जाता है यहाँ पे। इस परीक्षा में प्रश्नोत्तर राज्य सरकार के विद्यालय में पढ़ाए जाने वाले कक्षा सातवीं आठवीं के स्तर के होंगे। यह परीक्षा मार्च पर ली जाएंगी। एंड यहाँ पे परीक्षा कैसे होंगी सो आप लोग देख लीजिए। यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन शेड्यूल मतलब आप लोग का रजिस्ट्रेशन जो है उनतीस दस दो हज़ार बाईस से चल करके उनतीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक चलेगा, ठीक है। और डीईओ के पास अप्रूवल होने का जो लास्ट डेट है इनका ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बाईस से तीन बारह दो हज़ार बाईस तक है। वो डेट डेट और टाइम जो है एग्जाम का बाईस जनवरी दो हज़ार तेईस है, दस बजे से एक बजे तक, ठीक है। तीस मिनट एक्स्ट्रा मिलेंगे, ठीक है।
फॉर विजुअली चैलेंज्ड। यहाँ पे पेपर टेस्ट टाइप होगा, जो पेपर वन होगा आपका मेंटल एबिलिटी होगा, मतलब एम होगा। फिर पेपर टू होगा स्कॉलिस्टिक एप्टीट्यूड, यहाँ पे मतलब यहाँ पे एस होगा। इसका जो नंबर ऑफ क्वेश्चन होगा नाइन्टी होगा और इसमें भी नाइन्टी होंगे, ठीक है। नाइन्टी में जो है एक वन मार्क्स ईच क्वेश्चन होंगे, इसमें भी वन मार्क्स ईच क्वेश्चन होंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्वालिफाई क्वालिफाइंग जो है आप कितने परसेंट में क्वालिफाई कर जाओगे, तो यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है for general B C one and B C two आपको यहाँ पे फोर्टी परसेंट लाने होंगे और वही thirty two percent S C S T वालों को लाना होगा। तो यानी कि यहाँ पे देखिए जनरल वाले भी स्टूडेंट्स यहाँ पे इस स्कॉलरशिप को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या जो यहाँ पे सामान्य कोटे दिया हुआ है ना, वो ये आप, आप ये समझ लो फर्स्ट वाला, यानी कि general B C one and B C two, यानी कि सिंपल सा भाषा में समझो तो जनरल और ओ बी सी लोग कर सकते हैं। और वही सेकंड यानी ख वाला जो है यहाँ पे एस सी और एस टी वालों के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे, ठीक है। वहीं पे देखिए छात्र छात्रवृत्ति हेतु चयनित छात्र छात्रों से अनुरोध है कि पूरे छात्रवृत्ति सत्र यानी कि नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के दौरान अपने विद्यालय एवं जिला शिक्षा पदाधिकारी के संपर्क में रहेंगे। लाभुक लाभुकों को छात्रवृत्ति प्राप्त करने हेतु उन्हें प्रतिवर्ष नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर आवेदन करना अनिवार्य होगा। आवेदन नहीं करने के स्थिति में उन्हें इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा एवं वे छात्रवृत्ति से वंचित हो जाएंगे। इसके लिए परिषद जिम्मेवार नहीं होगा। तो यानी कि यहाँ पे साफ साफ बोला जा रहा है jac board की ओर से कि आपको जो है इसके लिए नेशनल स्कॉलरशिप का फॉर्म अप्लाई करना होगा, ठीक है। तो नेशनल स्कॉलरशिप का फॉर्म कैसे अप्लाई किया जाता है, आप अगर बोलोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा इस पर। एंड अभी तो खैर उनतीस तारीख से इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा। जब रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा तो फिर हम आपको बता सकते हैं कैसे कैसे करनी है। तो उसके लिए जो आपको हर वर्ष जो है इसके लिए अप्लाई करना होगा, जो भी class ninth tenth eleventh twelfth में, तो उसको हर वर्ष यहाँ पे अप्लाई करना होगा। और अप्लाई करने के बाद आपका जो एग्ज़ाम होगा लाइक इस टाइप से होगा और हर वर्ष आपको अप्लाई करना है और हर वर्ष आपको जो है बारह हज़ार रुपये स्कॉलरशिप के थ्रू मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या बताया जा रहा है, बा, बाधा रहित छात्रवृत्ति प्राप्त हेतु छात्रवृत्ति के आधार नंबर का होना एवं बैंक खाते के साथ सीडेड होना आवश्यक है। मतलब गाइस आपको जो अपना बैंक अकाउंट खुलवाना है एंड बैंक से आपका आधार नंबर लिंक होना चाहिए। अगर लिंक नहीं होगा तो पैसा ट्रांसफ़र ही नहीं होगा, क्योंकि इनका जो पैसा ट्रांसफ़र होता है वो आधार बेस्ड होता है। यानी कि आधार के थ्रू आपका जिस भी अकाउंट, अगर कोई अदर अकाउंट दिए रहे होगे और दूसरा अकाउंट आपका मान लो रजिस्टर्ड है उस आ, उस आपका आधार नंबर से, अब मान लो आपके पास दो ये है अकाउंट है, ठीक है। फर्स्ट वाला में आपका आपने फर्स्ट वाला दे रखा है, जो आपका डिटेल है बैंक डिटेल वो फर्स्ट वाला दे रखा है, और जो लेकिन आपका जो अकाउंट है सेकंड वाला आपका आधार से लिंक है, फर्स्ट वाला नहीं, तो आपका अकाउंट में पैसा जो है फर्स्ट वाले में आएगा ही नहीं, आएगा आपका सेकंड वाले में, क्योंकि सेकंड वाला जो आपका आधार से लिंक है, ऐसे होता है, ठीक है। छात्र छात्राओं को अपने आधार नंबर नहीं आ, नहीं होने की स्थिति में विद्यालय प्रधान से अनुरोध है कि वैसे छात्र छात्राओं का आधार बनवाने में सहयोग करेंगे। यानी कि यहाँ पे टीचर्स को भी बोला जा रहा है, यानी कि प्रिंसिपल को, कि जिनके पास आधार नहीं है वो आधार उनको बनवाने में मदद करेंगे, ठीक है। असुविधा की स्थिति में किसी प्रकार की असुविधा की स्थिति में झारखंड अधिविद्य परिषद रांची झारखंड और टेलीफोन नंबर उनका यहाँ पे दिया हुआ है, या छात्रवृत्ति कोषांग I D N T S C dot jac dot sorry jac at the rate Gmail dot com पर संपर्क किया जा सकता है। मतलब जो है नेशनल स्कॉलरशिप के रिलेटेड कुछ भी क्वेरी हो तो आप इस नंबर पे या फिर इस वाले ईमेल आईडी पे इनसे बात कर सकते हो। हो सकता है रिप्लाई आपको मिल जाए, कॉल रिसीव हो जाए। तो गाइज मैं आप लोगों को एक प्रो टिप दूंगा कि अगर आप लोग क्लास इलेवन ट्वेल्थ में हो और आप चाहते हो कि आप ई कल्याण का भी फॉर्म भर लो और नेशनल स्कॉलरशिप का भी फॉर्म भर लो, तो ये पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। मतलब नेशनल स्कॉलरशिप का अगर फॉर्म भरते हो तो ई कल्याण नहीं भर पाओगे, अगर ई कल्याण भरते हो तो नेशनल स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भर पाओगे। इसलिए किसी एक को चूज़ करना एंड बेटर होगा कि आप देखो इसमें एग्जाम वगैरह भी, अगर एग्जाम क्वालिफाई करोगे तभी जाके आपको स्कॉलरशिप्स वगैरह मिल सकते हैं, ठीक है। अगर आप एग्जाम में पास नहीं होते हो तो आपको जो है स्कॉलरशिप नहीं मिलेंगे, साफ साफ है, ठीक है। तो अभी जो क्लास एट्थ नाइन्थ वाले हैं तो वो तो ठीक है कर सकते हैं, लेकिन जो class tenth to sorry eleven twelfth में वो अपना देख लेंगे जैसा उनको सही लगेगा, क्योंकि <coughs> सॉरी गाइज ई कल्याण में कोई एग्ज़ाम नहीं होता और कोई टेस्ट नहीं होता, सीधा पैसा मिल जाता है उनको, ठीक है, थोड़े बहुत जो भी है। लेकिन इसमें बारह हज़ार मिलेंगे, उसमें कम भी मिलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, तो अपना अकॉर्डिंग अपना प्रिपरेशन कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि आप कर पाओगे तो प्रिपरेशन करके इसको अप्लाई कर सकते हो। नेशनल स्कॉलरशिप गूगल पे सर्च करना, वहाँ पे मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो then वहाँ वहाँ से जाकर के अप्लाई कर सकते हो। इसका एप्लीकेशन जो है उनतीस तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यही था गाइस इस वीडियो में। अगर वीडियो आप लोग को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि जो भी स्टूडेंट्स इस नेशनल स्कॉलरशिप का फॉर्म भरना चाहते हैं उनको पता चल पाए कि कैसे फॉर्म भरा जाएगा एंड जो भी चीज़ें हैं वो कैसे करा जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है गाइस कि वीडियो से आप लोग को हेल्पफुल रहा होगा, तो जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा आपको वीडियो कैसा लगा एंड कुछ हेल्प चाहिए होगा तो वो भी कमेंट में पूछ लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video guys.